इस वायावत्यम उगरस्त मेहिसं गच्छस्वा तन्वा सुगर्चा ये संसार क्या है बार्थ? मानव दानव पशू बक्षी जन्तू कीतक मत्से व्रिक्ष ये सब कैसे बनते हैं? इन पधार्थों से इनका जन्म होता है कैसे चलते हैं, कैसे जीते हैं मृत्यू कैसे होती हैं इनकी और मृत्यू के पश्चाद क्या होता है? इस रहस्य का विचार करो मनुश्य की देह मिट्टी से बनी है मादब जल उसमें रख तादी बनकर परवाह करता है अगनी देह को ताप मान देती है और देह में विच्छ स्थानों में आकाश पकट होता है अर्थात, धर्थी, वायू, जल, अगनी और आकाश इन पंच महाभूतों से ही शरीर का निर्मान होगा अर्थात, महामहीम, गुरुद्रोण, पृत्वी, जल, वायू, अगनी और आकाश से अधिक कुछ भी नहीं धर्म ज्यानी भी पंच महाभूत का जोड है और अधर्मी भी तो मोह किस का कर रहे हो बार्थ? मिट्टी का? परन्त, अधर्थ इस मिट्टी के देह से ही तो मनुष्य एक दूसरे का परिचय पाते हैं सारे संबंध इस मिट्टी के देशे ही तो होते हैं। नहीं पार्थ, यदि ये सत्य होता, तो मृत्यू के पश्टाद देखो नश्ट क्यों किया जाता है। वास्तव में ना मनुष्य का परिचे उसकी देह से है, और ना ही संबंधों का आधार उसकी देह से है। मनुष्य का स्वभाव, उसके बरताव और उसके कार रहे उसका परिचे। तमस, प्रजस और सत्व। ये तीन गोड़ों क्या है मादा। तमस का अर्थ होता है अंधकार। बिना अच्छे बुरे का विचार किये जीवन व्यतीत करने को सामसिक वहवार कहा जाता है। जैसे पशुपक्षी जीते हैं, केवल अपनी शारिरिक एक्छाओं को पूर्ण करने के लिए। सत्व का अर्थ होता है ज्यान का प्रकाश। जब व्यक्ति प्रतेइक परिस्थिती में धर्म का, सत्य का और परमपराओं का विचार करके वहवार करता है। तब उसे तात्विक जीवन कहा जाता है। इन दोनों के मध्य में ऐसा वेक्ति होता है, जिसके पास ज्यान तो है, वर शरीर और मन की एक्छाओं के साथ बंदा हुआ भी है। ऐसा मनुष्य रजस, अर्थात, अहंकार, पूर्ण, मनस्तिती के साथ जीता है। तमत, रजस, तधा सत्व गुणों के, अधिक या कम मात्रा के मेल से, मनुष्य का स्वभाव बनता है। सामने देखो पार्त, इन सब में तुम्हे कौन से गुण दिखाई देते हैं। युवराज दुरियोधन, धर्म जानते हैं। परन्तु वहन नहीं करते है। उनके जीवन का केंद्रा हंकार है। अर्थात, उनमें तमस कम है। रजस अधिक है। और सत्व गुण फूनता नहीं। अर्थात, राजकुमार दुशासन। इन्होंने सदेव अपने जेश्ट राता का आदेश्ट माना। बिना विचार। अर्थात, इनमें केबल तमस। महामहीन को भी देखो बार्थ। सत्व के साथ तमस का मेल है। अहंकार नहीं। किन्तु पुरातन धर्व, पुरानी परंपराओं और प्रण के साथ बंदे। आविशक्ता होने पर भी अपना प्रण नहीं तोड़ सकते। गुरु द्रोन को देखो। ग्यान और अहंकार दोनों ही है। ग्यान तो मनुष्य को मुक्ती दिलाता है। किन्तु इनका अहंकार इन्हें मुक्त नहीं होने देता। पर अन्तु माधा, यदी मनुष्य का स्वभाव इन तीन गुणों का मेल है, तो फिर मनुष्य का व्यवार पहले सही निश्चत है। ती हिरन को खाएगा ही, और हिरन ती सब्हवीत ही होगा। तो फिर धर्म की प्रशंचा क्यों, अपराद का दंड क्यों, उसका क्या दात पर है। उत्तम प्रश्ण है पार्थ, किन्तु पहले मनुष्य क्या है, ये तो जान लो, मनुष्य केवल पांच महाभूत नहीं, पांच पदार्थ नहीं, पांच यानेंद्रियां, पांच करमेंद्रियां, तथा तीन गुण, ऐसी तेज वस्तुओं का मेल भी नहीं, मनुष्य को चलने फिरने तता दारे करने हैं तो, सक्ति की आविश्यक्ता होती, और उस सक्ति को चेतना कहते हैं, तो क्या माधव, मनुष्य इसकी चेतना हैं? नहीं पार्ट, मनुष्य की चेतना के साथ, उन देश वस्तुओं के मेल का नाम प्रग्रति, 24 वस्तुओं से बने मनुष्य नामक यंत्र में वास करता है, बुरुष, अर्थाद, पर्मात्मा का अंश, उसे आत्मा कहा गया है, जब प्रग्रति और बुरुष का मेल होता है, अर्थाद, जब पर्मात्मा का अंश, आत्मा बनकर देह में वास करता है, तब मनुष्य जीवित होता है यह आत्मा क्या है माध्मा और इससे जानने का क्या उपाए मनुष्य जैसे रत का उप्योग करता है जैसे ही आत्मा शरीर नाम के इस यंत्र का उप्योग करती है शरीर के माध्यम से शरीर के सुख दुख का उप्भोग करती है किंतु आत्मा शरीर नहीं पार, शरीर का नार्श किया जा सकता, नै नंगचंदनती शंत्राणी, नै नंगधःती पावका, नन चेह नंकले ध्यंत्यापो नर सोश्यती मारूत, आत्मा ना शंत्रों से छेदी जा सकती है, और ना ही अग्नी से जलाई जा सकती है, नजल उसे निर्वल कर सकता है और ना ही बवन उसे सुखा सकती, आत्मा शरीर में रहते हुए भी अमर, नहन्य पे हन्यमाने शरीरे, बार ज़िएर की हत्या की जा सकती है किन्थु आत्मा की हत्या नहीं की जा सकती, आत्मा तो सर्व व्यापी है, अचल है, स्थेर है, सनातन है पुराना वस्त्र त्याग कर जैसे मनुष्य नया वस्त्र धारण करता है वैसे ही आत्मा पुराना शरीर छोड़ कर बार बार नया शरीर धारण करती है परन्तु माधाव, मैं तो जगत का अनुभाव अपने शरीर के माध्यम से ही करता हूँ स्वेम को देहना जानकर, मैं आत्मा कैसे जान सकता हूँ स्वेम को आत्मा के रूप में जानना, असंभव भी नहीं पाग अंध भी जीते हैं, गुंगे भी जीते हैं, जिनके पास हाथ पैर नहीं होते वो भी जीते हैं स्वेम की शरीर मनुष्य नहीं, जिसकी चेतना चली जाती है, इसे मूर्चा आ जाती है, वो भी जीवित रहता इसलिए स्वश्च है, कि मनुष्य का चेतन तत्व, वो भी शरीर नहीं इसी प्रकार जो व्यक्ति अपने भीतर खोज करता है मैं इंद्रिया नहीं, शरीर नहीं, भावनाय नहीं, विचार नहीं क्यान थी मैं नहीं, जो ये समझता जाता है, वो अंत में स्वैम को आत्मा के रूप में जान भी लेता है क्या आत्मा का क्या कारे है माधब? जब परभ्रम के भाग हुए, बुरुष तथा प्रक्रती बने, तब बुरुष अर्थात परमात्मा के अंश ने आत्मा बनकर प्रक्रती की प्रतेक वस्तू में वास किया उस आत्मा को मोहतता अंधकार ने खेर लिया पार उस मोह निद्रा से जागरित होकर स्वैम को परमात्मा का अंश जानना ही आत्मा का कर्तव्वे, उदेश और जीवनकार है परन्तु माधव, यदि हर आत्मा परमात्मा का अंश है, तो क्या उन्नती और अवगती जैं परमात्मा कर रहे हैं? जिस प्रकार कीचड में पड़ा रत्न, चमकता नहीं, वैसे प्रकरती के 24 पदार्तों से गिरी आत्मा को विस्मरन हो जाता है कि वो परमात्मा का अंश है अधिकतर आत्माएं, अपनी देह को ही सब कुछ मानती हैं, स्वेम देह से भिन हैं, ये जान ही नहीं पाती है शरीर को जो सुख, दुख, स्वाद, गंध, आदी का अनुभव होता है, उससे अपना अनुभव मान लेती हैं और बदलाव का प्रयास ही नहीं करती हैं जो आत्माएं बदलाव का प्रेत्म नहीं करती हैं, निरंतर अधर्म करती लेती हैं, उन्हें जागरित करने के लिए दंड देना निवारे हैं तुम भी ये जान लो पार्द, कि तुम शरीर नहीं, केवल एक आत्मा इस रण भूमी में दिखाई देने वाला प्रतेक योथा वो नहीं जो तुम उन्हें मानते हैं कुछ तमे के लिए इन सब ने शरीर में वास किया हैं इनके शरीर मरेंगे किन्तु ये सब अमर वो पुना नया शरीर धारण करेंगे जब तक स्वेम को शुधात्मा के रूप में जान नहीं लेंगे जब तक धर्म का त्यास करके धर्म में जड़ नहीं होंगे तब तक ये जन्म लेते और मरते रहेंगे यही ब्रह्म विद्या का प्रथम पाठ